अज़कार दोस्तों मेरा नाम है विपुल राजप्राइट और स्वागत है आपके अपनी चैनल विपुल एजुकेशन पर दोस्तों आज विशे पर हम चर्चा करने जा रहे हैं वो विशे है हमारी संस्कृत के जो कलास जल रही है आज कलास नमर चार है आज हम चर्चा सब्सक्र दोस्तों आज महैं सब्सक्राइब आधार हैं और दोस्तों हम महाईष्वरी सत्रों पर पर दौस्थ होसे महाईहिष्वरी सत्रों भी बताऊंगा जिसकी साहिता से आप महिस्वरी सुत्रों को बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं वो तरीके बताऊंगा जिनकी तरे तरीकों से आप महिस्वरी सुत्रों को बहुत बिल्कुल आराम से याद कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का वीडियो च या माहेश्वरी सुत्रों के तो माहेश्वरी सुत्रों को मैंने आपको पिछले वीडियो मताई था कि जब भगवान शंकर ने किसका डमरुवादन किया था तो उनके डमरुवादन से चवदा सुत्र निकले उनको भगवान पाड़ी ने चवदा महेश्वरी सुत्रों का नाम दिया और वो बने हैं चवदा महेश्वरी सुत्र अब दोस्तों आपको इन महेश्वरी सुत्रों को कैसे याद रखना है तो सबसे पहले हम महेश्वरी सुत्र देख लेते हैं एक सरस निगामे तो पहला सुत्रे दोस्तों ए ई उ अने दूसरे री री के तीसरे ए ओंगे चोथा है आई आउ चे पांच वह है ये वे रे टे छटा है ले अने साथ वह ये में अने अने ने में आठ वह जे भे ये नवह आए घे धे से दस वह जे बे गे डे दे से और ग्यारवाएं खे फे छे ठे ठे चे टे वह बारवाएं के पे ये तेरवाएं से से रे और जावदावाएं हल अब दोस्तों ये तो एक सरसरी निगामे होगे अब आपको ज्ञान रखने वाली ये बात है कि महिस्वरी सुत्रों में जो परत्य हलंत वाला जिनके हलंत लगे हुए हैं इन सब को काउंट नहीं किया जाता है यानि महिस्वरी सुत्रों में जो परत्यहार के आप सब्द देखोगे तो इनके अंदर इन सब्दों को काउंट नहीं कियाता है बलकि आप जो है इन सब्दों को अंत में देखोगे जैसे हम एक परत्याहर की जर्चा करते हैं, परत्याहर का नाम है अच्परत्याहर, परत्याहर का नाम है अच्परत्याहर, अच्परत्याहर की जब आप बात करोगे, तो अच्परत्याहर में दोस्तों, इस ऐसे लेकर, इसे ऐसे लेकर, और यहां अई तक के जो स्वर हैं, वो सामिल कह जा और सुरुवात का जो है यह यानि प्रत्याहर जब्य निर्मान करूगे तो कोई भी महसुर्य शुत्रो उस महसुर्य शुत्र के पहले उसुत्र का पहला वर्ण और जहांग तक है उस सुत्र के लाष्ट वर्ण को सामिल किया दाता है जैसे अब आपको ध्यान पूरवक इन बातों को ध्यान रखना है कौन कौन सी कि महिस्वरी सुत्रों में यह जो अच्छ है अच्छकारत क्या होता है दोस्तों स्वर होता है तो प्रारंब के चार जो महिस्वरी सुत्र है यह सुत्र है दोस्तों स्वरों के महिस्वरी सुत्र और किसके स्वर यह दोस्तों स्वरों के महिशुरी सुत्र हैं प्रारम के चार महिशुरी सुत्र से सामिल है ए ए उ री लरी ए ओ आई आउ कितने हैं तीन दो पांच दो सादो नो नो स्वर यह नो स्वर किसमे सामिल है महिशुरी सुत्र में और पांच से लेकर दोस्तों 14 तक ये सारे के सारे वेंजन है इस है से प्रारम करके इस लै तक इस है से प्रारम करके ये लै नहीं दोस्तों ये लै पांच्वे स्वर के है से प्रारम 14 श्वर के लै तक हल परत्यहार बनता है और हल कारता है दोस्तों वेंजन तो पांच्वे से लेकर 14 तक की जो संख्या है आप गिनूगे तो कितने आगे 33 गिन लो एक दो टीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोडा सद्रा ठारा उनिस पीज इकिस बाइस तेइस चोईश पत्रिस चबिस टाइस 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 एकतिस बतिस तेटिस हो प्रथम आपको ध्यान रखने वाले बाता है प्रारंब के चारों महिस्वरी सुत्र प्रारंब के चारों महिस्वरी सुत्र स्वर से समझनेता है और पांच्वे सुत्र से लेकर चौद्वे सुत्र तक के अंत के जो आपके दस महिस्वरी सुत्र हैं दस महिस्वरी सुत्र व कि यह सब्सक्राइब करहा। ने ने ये दोस्तों पंचम वरण होते हैं कौन्से होते हैं पांचवे वरण पंचम वरण होते हैं तो सात्वे सुत्र में आगए पांचों वरण सात्वे सुत्र में क्या आगए पांचों वरण आगए अब बात करते हैं आठ्वे सुत्र की आठ्वे सुत्र में देखो जै भ मैं का भै डै का डै दोस्तों जै भै घै डै आपको पता है कि यह आठवें और नुवें सुत्र में यह जो धैं यह सारी कौन से हैं दोस्तों यह वरग के चोथे वरग में आते हैं यह चोथे वरग में यानि चोथे वरण होता है किसी भी अक्सर का तो यह आते हैं तो यह आ गए चोथे वरग में अब हम पांचवाण से चोथे चोथे से जाते हैं तीसरे पर है तो तीसरे के बाद करते हैं जैसे बैसे गैसे डैसे दैसे जै बै गै डै दै तीसरे वरण में आ गई ये आ गई तीसरे तीसरे के बाद दोस्तों आता है दूसरा खै फै छै ठै ठै खै फै छै ठै आ गई दूसरे वरण कि अब देखो बताओ दोस्तों दूसरे के बाद क्या आएगा पहले में क्या आएगा चे टे टे के और पह यानि ग्यारवावावावा सुत्र हैं पहले वर्ण को दर्शाने वाले अब दोस्तों बंच गया क्या अब बंच गया उस्सम्वेंजन तो ये रहे उस्सम्वेंजन से से है ये तेरमा उर्था उर्था सुत्र हो गया उस्सम्वेंजनों का तो दोस्तों दुबारा देखलो एक से लेकर जार तक श्वर के सुत्र है पांचमे सुत्र में और छटे सुत्र में आपको अंतिस वेंजर मिल गए शातमे सुत्र में आपको पंचम वरण मिल गया आठमे सुत्र में आपको चतुर्थ वरण मिल गए आठवे और नवे में चतुर सवरण मिल गए दसवे सुत्र में आपको त्रिक्त्य वरण मिल गए ग्यारवे सुत्र में आपको द्वित्य वरण और ग्यारवे और बारवे सुत्र में आपको पहले वरण मिल गए और 13 और 12 में आपको उस समवेंदन मिल गई तो दोस्तों पता दल गया कि महेशवरी शुतरों को याद करने की ट्रिक्स यही थी आपको याद रखना है कि सवर वाले महेशवरी सुतर कौन से है और आपके चतुर्थ वर्ण वाले महिसरी शुत्र कौन से है और आपके चतुर्थ वर्ण वाले महिसरी शुत्र कौन से है तृत्य वर्ण वाले महिसरी शुत्र कौन से है पहले वर्ण वाले महिसरी शुत्र कौन से है और उसम्वेंदे वाले कौन से है अब आप एक बात पर गोर करोगे अब ये बताओ कि कौन सा ऐसा वर्ण है जो दो बार आ रहा है एक तो आपको है दिख रहा है है एक यहां भी है एक यहां भी है और एक आपको रह दिखाई दे रहे एक रह यहां पर भी है एक रह यहां पर भी है इसके अलावा कौन सा वर्ण है जो दो बार आ रह प्रारम में ही आ रहा है तो आपके लिए मैं एक किस्टन छोड़ की जा रहा हूं कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर दीजेगा आपको बताना है यन परत्याहार में कौन-कौन से वरण सामिल होते हैं कि उस्तन दुबारा सुन लो यन परत्याहार में कौन-कौन से वरण सामिल होते हैं इस का उत्तर आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे और मैं आप इनके इंतिजार कुना कमेंट के इस उत्तर के लिए और कल हम जो है दोस्तों कक्षा पांच रहेगे हमारी उसमें हम महिश्वर सुत्रों को थोड़ा और और साथ में प्रत्याहारों की चर्चा करेंगे ठीक है दोस्तों तो यह था आज का वीडियो आपको यह वीडियो कैसे लगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना कमेंट कर देना चैनल सब्सक्राइब में नहीं किया अभी तक चैनल जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों जय हिन जय भारत आप सब अपने अपने घरों में रहें स्वस्त्राइब